सब्सक्राइब कीजिए उचित उपाय चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। यदि आप तंत्र मंत्र द्वारा अपना जीवन सुखी बनाना चाहते हो या आप इन चीज़ों में रुचि रखते हो तो आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए।
जय श्री कृष्णा मित्रों, आपका बहुत बहुत स्वागत है उचित उपाय चैनल में। और आज मैं आपके लिए लाया हूँ पानी से वशीकरण कैसे किया जाए। और ये बहुत ही प्रचंड वशीकरण है और बहुत ही शक्तिशाली वशीकरण है ये। इस उपाय को कैसे किया जाए ये सभी जानकारी मैं आपको बता देता हूँ। और यदि आपका कोई प्रेमी या प्रेमिका, किसी का हस्बैंड या किसी की वाइफ रूठ गई है, आप उनको मनाने के लिए ये उपाय कर सकते हो। जो मैं आपको ये उपाय बता रहा हूँ ये एक मुस्लिम मंत्र है और ये बहुत ही प्रचंड है और ये कभी भी खाली नहीं जाता। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि ये उपाय किस तरह से किया जाए। उपाय करने के लिए आपको कोई भी एक शुभ दिन ले लीजिए। अगर शुभ दिन अगर कोई दूर है या फिर आप जल्दी उपाय करना चाहते हो तो आप किसी भी शनिवार के दिन ये शुरू कर सकते हो। उपाय का जो समय है वो रात का समय होगा। रात के समय आपको करना क्या है कि लोबन की धुनी और जिस इंसान का आपको वशीकरण करना है उसकी एक फ़ोटो, अगर फ़ोटो नहीं भी है तो कोई दिक्कत नहीं है। आपको मैं एक मंत्र बता रहा हूँ, इसका आपको सबसे पहले मंत्र सिद्ध कर लेना है। और मंत्र इस प्रकार है: ला इल्ला इल्लिल्लाह, धरती से आसमान तक ला इल्ला इल्लिल्लाह, अर्श से कुर्सी तक ला इल्ला इल्लिल्लाह, लोहे से कलम तक ला इल्ला इल्लिल्लाह, मोहम्मद रसूलिल्लाह नाम के नाम को मेरे वश में कर। जहाँ पे मैंने सबसे पहले नाम का शब्द का उपयोग किया है, सबसे पहले जिसका भी आपको वशीकरण करना है उसकी माता जी का नाम आपको उच्चारण करना है और बाद में आपको जिसका भी वशीकरण करना है उसका नाम लेना है। मंत्र की जो संख्या है ये ग्यारह हजार है। ग्यारह हजार जब आप ये मंत्र कर लोगे तो ये आपका मंत्र सिद्ध हो जाएगा। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि जब भी आपको ये उपाय करना है अपने इष्ट देवता का आशीर्वाद लेके, उनसे आज्ञा लेके ये उपाय कीजिएगा। अगर आपको हो सके तो एक ही दिन में ये मंत्र का जाप कर लीजिए और जो भी आप ये मंत्र का जाप करोगे इसकी शक्तियाँ आपके कंठ में बैठ जाएगी। जिसके भी नाम से आपने ये वशीकरण मंत्र को सिद्ध करा है, अगले दिन या फिर जब भी आप उससे मिलो तो एक गिलास में पानी ले लेना और इस मंत्र का इक्यावन बार जाप करके उस गिलास में फूंक मार दीजिए और वो पानी भी आपका सिद्ध हो जाएगा और जिसको भी आप ये पानी पिला दोगे वो आपके वशीभूत हो जाएगा। और ये बहुत ही प्रचंड वशीकरण है और ध्यान रखिएगा कि इसका कभी भी गलत उपयोग मत कीजिएगा। यदि आप अपने फ़ायदे के लिए या दूसरे को नुकसान पहुंचाने के लिए तंत्र मंत्र का सहारा ले रहे हो तो इसकी हानि आपको ज़रूर मिलेगी। और मंत्र का जाप आप जब भी कर रहे हो तो ध्यान रहे कि लोबन की धुनी हमेशा जला के रखनी है आपको। और जब भी आप मंत्र का जाप करो तो वातावरण बिल्कुल शुद्ध होना चाहिए। और जब भी आप मंत्र का जाप करो तो ध्यान रखना उपाय आपको करते हुए कोई देखे ना और ना ही आपको ये उपाय किसी को बताना है। अगर आप किसी को भी ये उपाय बता देते हो और ये आपका मंत्र सिद्ध भी नहीं होगा और ना ही ये उपाय काम करेगा। और यदि इस वीडियो में या फिर उपाय में अगर आपको कोई समस्या आती है या किसी भी तरह की कोई जानकारी चाहिए आपको, तो आप मुझसे पूछ सकते हो। नंबर मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और यदि आप इस वीडियो के लिए कोई सुझाव या कोई सवाल पूछना चाहते हो तो नीचे कमेंट में आप पूछ सकते हो, जहाँ पे मैं आपको आपके ही सवाल का जवाब मैं आपको वहाँ पे कमेंट में दे दूँगा। इस उपाय को आप किसी अनजान इंसान के ऊपर कभी भी उपयोग मत कीजिएगा। और अगली वीडियो आपको किस विषय में चाहिए तो आप प्लीज़ नीचे कमेंट कर दीजिए, ताकि मैं आपके लिए बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियो ला सकूं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दीजिए, ताकि तंत्र मंत्र यंत्र और काले जादू के बारे में सभी को सही ज्ञान मिले। और ऐसे ही मैं आपके लिए बहुत ही प्रचंड और उपयोगी वीडियो लाता रहूँगा। अभी के लिए इतना ही। जय श्री कृष्णा।